जै हिन दोस्तों 25 नौंबर रेल रोको आंदोलन 28 लाग जवान पूर सैनिक और फैमिली पेंस नर्स किसान के 300 टेक्टर तयार है जवान और किसान एक हुए है और एक लेटर भी जारी हुआ है बता दे किसानों ने साथ क्यों दिया है उस लेटर में लिखा है सबसे पहले तो म में आपको लेटर दिखाता हूँ साबका सैनिक संगर्स कमेटी की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है जो लेटर में किसान यूनियनों ने समर्थन के लिए उसमें मांगा गया था मेमरेंडम है 15.10.2023 को लिखा गया था किसान आंदोलन के दोरान पूर सैनिक जवानों द पर किये जा रहे है रेल रोको अंदोलन में सहयोग एवं समर्थन देने के संबंद में एक लेटर लिखा गया है और इसमें कहा गया है श्रीमान आप से निवेदन है कि पूर सैनिक जवानों द्वारा पेंसन और स्युधाओं में भेदभाव के आरोप में के विरोध में 20. जन्वरी 2023 से जंतर मंतर पर अनिश्चित कालिन धन्ना चल रहा है इस समय जंतर मंतर पर आठ महिने से लगातार धन्ना जारी है किसान भाईयों हम पूर सैनिक जवानों ने किसान आंदोलन के दौरान अपने किसान भाईयों का डट कर समर्थन किया था और इसी दौरान हमार जो सैनिक संगर्स कमेटी है उसने लगातार अपने टेंट लगाकर दिल्ली मोर्चे में सामिल हुए थे दिल्ली में सामिल हुए थे जो किसानों का अंदोलन था दिल्ली किसान अंदोलन के दौरान हम पूर सैनिक जवानों ने किसानों के पच्छ में माननी राष्टपत जी को अपने medal भी लोटाए थे और 26 जनूरी को ट्रेक्टर परेड में पूर सैनिक जवान medals पहन कर सामिल हुए थे किसान भाईयों जैसा कि आप जानते हैं कि किसान यूनियनों में बहुत बड़ी संख्या में पूर सैनिक जवान members हैं किसान भाईयों केन सरकार दोरा पूर सैनिक जवानों के साथ बहुत बड़े बेदबाव हुए हैं किये जा रहे हैं यही कारण है कि पूर सैनिक जवान पिछले आठ महिनों से जंतर मंतर पर अनिश्चित कालिन धरने पर बैठे हैं किसान भाईयों सेना में लगबग 90% जवान किसानों के बच्चे हैं और पेंसन आने के बाद वो खेती ही करते हैं किसान लेकिन केन सरकार हमारी मांग माननी सुप्रीम कोर्ट के तीन रिटार्ट जजों की कमेटी तीन महीने के लिए बनाने की मामूली मांग भी नहीं मान रही है इसलिए हम पूर्ष सेनिक जवानों ने 25 नॉमबर 2023 को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर अनिश्चित कालिन समय के लिए रेल रोको आंदोलन करने का कारक्रम बनाया है इसलिए हम सभी किसान यूनिनों से अन्रोथ करते हैं कि जिस प्रकार पूर्ष सेनिक जवानों ने किसान आंदोलन में भाग लिया उसी प्रकार किसान यूनिनों को भी हमारे रेल रोको आंदोलन में सामिल होना चाहिए और इसमें जो लेटर लिखा गया सभी का समर्तन मिल चुका है और बड़ी खबर आ रहे है कि किसान 300 아까 के साथ किसान यूञान सामिल हो गए जो रेल रोको अंदोलन होगा